अस्सलाम friends, welcome back to top Smarties drama serial Sukoon. आखिरकार हमदान को ऐना से मोहब्बत हो गई। अब निकाह के बंधन में हैं और एक ही जगह पर रहते हैं। मोहब्बत होना तो यकीनी सी बात थी और ऐना फिर हमदान का ख्याल भी तो बहुत रखती है। ऐसे में जब हमदान का ऑफिस जाने से पहले शर्ट का बटन टूट गया तो ऐना को ही आवाज़ दी। ऐना जल्दी से आती है और फिर हमदान ने जो शर्ट पहन रखी थी उसके सामने बेड पर बैठे उसका बटन टाकने लगी। हमदान तो बस ऐना को देखता रहा। उसके चेहरे पर बाल जो आए तो फ़ौरन से पहले हटा देता है। ऐना हमदान से नज़रें चुराती रही तो हमदान आज पूछ ही देता है, क्या डरती हो मुझसे? इतना खौफ आता है कि मुझसे नज़रें भी नहीं मिला पा रही। शोहर हूँ तुम्हारा, क्या इस रिश्ते को समझती हो? तो ऐना सिर्फ बटन टांगती गई और झुकाई हुई नज़रों से कहने लगी, जिस रिश्ते में मालूम हो कि बिछड़ना ही नसीब है तो ऐसे रिश्ते में कदम आगे बढ़ाने का भला क्या फ़ायदा। ऐसे में उसने बटन तो टांग दिया और यहाँ से चली गई, लेकिन जाकर मुस्कुराने लगी कि वो हमदान के आज इतना करीब थी और हमदान भी उसके करीब होने को महसूस करने लगा है। शीशे के सामने खड़ा अपनी टाई बांध रहा था। अभी तक भी ऐना के करीब होने का एहसास उसके पास था। ऑफिस में जाकर भी दिन बहुत अच्छे से गुजरा कि वो ऐना को ही महसूस करता रहा। ऐसे में जब रात को वापस आया तो ऐना से फिर भी बहुत अच्छे से बात करता है, उसके साथ बैठा ही टाइम स्पेंड करता है। तभी ऐना पूछने लगी, जब मैं चली जाऊंगी तो क्या मुझे वाकई मिस करेंगे आप? तो अब हमदान खौफजदा हो जाता है, डर सा जाता है। मैंने तो कभी ऐसा सोचा ही नहीं कि तुम यहाँ से जाओगी, मैं तुम्हें कभी यहाँ से नहीं जाने दूंगा। अब ये हमदान के दिल में छुपी हुई मोहब्बत ही तो है जो बेसाख्ता बोल पड़ती है और फिर ऐना भी खामोश हो जाती है, शर्माने लगती है। दूसरी तरफ रज़ा ने अपनी माँ से साफ साफ कह दिया कि वो नताशा जैसी लड़की को शादी करके यहाँ नहीं लाएगा, जो आज उसे माफिया मंगवा रही है कल क्या कुछ ना करेगी। तो माँ कहने लगी कि अमजद साहिब ऐसा नहीं चाहते, वो नताशा को ही बहू बनाना चाहते हैं। तो दूसरी तरफ नताशा भी तो रज़ा को चाहने लगी है, अपनी माँ से कहने लगी, मुझे ऐसा ही लाइफ पार्टनर चाहिए था जो मैं कहूँ, जैसा मैं चाहूँ वैसा ही करे। अब देखिए ना, मेरी ख्वाहिश थी वो हाथ जोड़कर मेरे सामने माफ़ी मांगे और उसने वैसा ही किया। नताशा को तो रज़ा बहुत पसंद आ गया, इसीलिए उसके लिए फूलों का बुके लिए उसके घर आ जाती है। जब रज़ा गुस्से से घर से वापस जा रहा था, बाहर निकल रहा था, तो तभी वो रज़ा से टकराती है कि फूलों का बुके नीचे गिर जाता है और वो फिर से बुके को उठाती है और रज़ा के सामने पेश करती है। ऐसे में वो रज़ा के साथ बाहर जाने की भी ख्वाहिश जाहिर करती है तो रज़ा मना नहीं कर पाया, बल्कि उसे लेकर बाहर भी जाता है, जहाँ पर वो काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड करती है रज़ा के साथ। लेकिन रज़ा यही सोच रहा है कि ये कैसी लड़की है, पल में तोला पल में माशा, कभी क्या रूप तो कभी कैसा रंग। अब यहाँ पर रज़ा जो भी सोचता रहे, शादी तो उसकी नताशा से ही होगी, क्योंकि वो नताशा जैसी लड़की को ही तो डिज़र्व करता है। तो फ्रेंड्स, आपको हमदान और ऐना की नज़दीकियाँ देखकर कैसा लगा? कि आपको लगता है कि कोई नाजुक लम्हा ज़रूर आएगा इनके बीच, जब जाकर ऐना प्रेग्नेंट हो जाएगी और हमदान इसको बिल्कुल नहीं छोड़ पाएगा। इस बारे में आप कैसे सोचते हैं ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। अल्लाह हाफिज़।